नमस्कार मैं हूँ समसीर आलम और आप देख रहे हैं पोल खोल पोस्ट इस वक्त हम आपके सामने मौजूद हैं सागर जिले की दो बड़ी खबरों के साथ सबसे पहले हम आपको बता दे कि सरकारी अधिकारी की नौकरी पाने के लिए लोगों को कितनी मेहनत करनी पड़ती है इससे तो आप वाकिफ होंगे ही कुछ इसी प्रकार का एक वाक्या मद्दे प्रदेश के सागर जिले में हुआ है सागर जिले के CMHO पत कोई छोटा मोटा नहीं होता परन्तु मद्दे प्रदेश के मुख्य मंतरी सिवराज सिंग चोहान जी के दोरा इन्हीं ततकाल मिश्कासित कर दिया गया है कारण यह बताया गया है कि CMHO सहक के दोरा कोरोना अपडेट की जानकारी नहीं दी जा रही थी और इसे मुख्य मंतरी जी के दोरा इस वक्त की जा रही बड़ी लापरवाही मानी जाएगी तो सवाल यह है कि कुछ दिन पहले मध्य परदेश के जीले में ही जब कोरोना से चार मरीज जो थे वहां के पॉजिटिव पाए गये थे और उसके बाद जब कुछ दिन उनका इलाज चला उसके बाद उनकी रिपोर्ट नेगेटिव आई थी तब इसी सागर जेले के विधायक माननी सेलेंद्र जेन द्वारा सोसल डिस्टेंसिंग जैसे चीजों की धजिया उराई गई थी उस वक्त ये न्यायक कहां चला गया था एक अधिकारी को निलंबित करने में 10 मिनट नहीं लगे और एक विधायक से सवाल करने तक अभी तक कोई सामने नहीं आया है ऐसी इसकी जो एक तस्वीर वाइरल हो रही थी वो तस्वीर हम आपको दिखाएंगे जिस तस्वीर भी ये साफ होता है कि विधायक सेलेन जेंग द्वारा जो खुसी जाहिर की जा रही थी वहाँ पर उस वक्त सोशल डिस्टेंसिंग नाम की वहाँ पर कोई चीज मौजूद नहीं थी तो एक तरह से इसे भी हम लापरवाही मान सकते हैं दूसरी खबर नो सागर जिले से इस सुट का रही है सागर जिले से ही दूसरी बड़ी खबर यह है कि बीते दिन सागर में एक मा की मम्ता ने जीत हासिल की है हम आपको बता दे कि डेड़ साल की बच्ची ने कोरोना को हरा दिया है जी हाँ वैसे तो अभी तक सागर जिले के 36 लोग ठीक हो चुके हैं पर डेड़ साल की पहली बच्ची है जिसने कोरोना को हराया है बुद्धवार को इस बच्ची की रिपोर्ट नेगेटिव आने के बाद इसे अस्पताल से डिश्चार्ज किया गया था मा की ममता इसलिए बताया गया है क्योंकि जब इस बच्ची की रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी उस वक्त इसकी मा के साथ इसे नहीं रखा जा रहा था क्योंकि इसकी मा की जो रिपोर्ट थी वो नेगेटिव आई थी परन्तु मा ने फैसला लिया था कि वो अपनी बच्ची को अकेले नहीं छोड़ेगी और वो अपनी बच्ची के साथ रहकर उसे जिता कर अपने साथ ले जाएगी और ऐसा ही हुआ बुद्धवार को लेकर उसकी मा ने उसे बाहर निकला उसके बाद वहाँ पर जो देखने को मिला उस बच्ची के चेहरे पर जो खुसी थी और जो मुस्कुराहटे थी वह कभी बयान नहीं की जा सकती उस बच्ची ने अस्पताल से निकलते वक्त सभी को हाथ हिला कर बाय किया और सभी का धन्यवाद किया गन्यवाद कैमरामेन रंजन के साथ संसीर आलाम फोल खोल रूज़ और हाँ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें घंटिक बटन दबाना न भूलें जिसे नई अब्डेट आपको समय समय पर मिल सके